नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब के चैनल सनातन धरम में किसी की बातों का हर ब्यक्ति पे समान असर हो ये जरूरी नहीं होता ऐसे ही आज एक कहानी लेकर आया हूँ आपको ये कहानी बहुत पसंद आईगी वीडियो को पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना तो चलिए सुरू करते हैं एक राजा को राज करते काफी समय हो गया था बाल भी सफेद हो गय थे एक दिन उसने अपने दरबार में उत्सव रखा और अपने मित्र देश के राजाओं को भी आमंत्रित किया उस्थो को रोचक बनाने के लिए राज की सुप्रसिद नर्तकी को भी बुलाया गया राजा ने कुछ सोन मुद्राइँ अपने गुरुजी को भी दे दी ताकि वो नर्तकी को उपहार के तोर पर दे सकें आ रही है और तबले वाले को सावधान करना जरूरी है वरना राजा का क्या भरोसा कहीं हमें धंड दे दे इसके लिए नर्तकी ने एक दोहा बोला जो कि उस तबले वाले के लिए उसने बोला था घड़ी गई थोड़ी रही यामे पलपल जाए एक पलक के कारणे यूना कलंक लगा आए अब इस दोहे का अलग अलग ब्यक्तियों ने अपने अनुरूप अर्थ निकाला तबले वाला सतर्क होकर बजाने लगा जब यह दोहा गुरू जुने सुना तो गुरू जी ने सारी महरें उस नर्तकी को दे दी दोहा सुनते ही राज कुमारी ने भी अपना पर यह क्या हो गया अचानक एक दोहे से सब अपनी मुलिवान बस्तु बहुत ही खुस होकर नर्तकी को भेंट करने लगे राजा सिंगहासन से उठा और नर्तकी को बोला कि एक दोहे द्वारा एक सामाने नर्तकी होकर तुमने सब को लूट लिया जब यह बात राजा के आखे खोल दी दोहे से यह कह रही है कि मैं सारी उम्र जंगलों में भक्ती करता रहा और आखरी समय में नर्तकी का मुझरा देखकर अपनी साधना नष्ट करने यहां पहुँच गया भाई मैं तो चला यह कहकर गुरु जी तो अपना कमंडल उठा कर जंगल की और चल राजा की लड़की ने कहा कि हे पिता जी मैं जवान हो गई हूँ आप आखे बंद किये बैठे हुए हैं मेरा विवाह नहीं कर रहे हैं आज रात मैं आपके महावत के साथ भाग कर अपना जीवन बरवाद करने वाली थी लेकिन इस नर्तकी के दोहे ने मुझे सुमती दी ह कि जल्दबाजी न कर हो सकता है तेरा विवाह कल हो जाए क्यों अपने पिता को कलंकित करने पे तुली हुई है यूराज ने कहा महराज आप ब्रिध हो चले हैं फिर बे मुझे राज नहीं दे रहे थे मैं आज रात ही आपके सिपाईयों से मिलकर आपको मारने वाला था ल ये सब बाते राजा ने सुनी तो राजा को भी आत्म ग्यान हो गया राजा के मैं में वैराग्य जाग गया राजा ने तुरंत फैसला लिया क्यों न मैं अभी यूराज का राज तिलक कर दूँ फिर क्या था उसी समय राजा ने यूराज का राज तिलक कर दिया अपनी प्रभू मेरे पापों से मुझे छमा करना बस आज से मैं सिर्फ तेरा ही सुमिरन करूंगी। जिस व्यक्ति के पास जैसी ग्यान सकती होती है।